प्रधार मंत्री कोशल विकास यूजना के तहट क्रोना वाइरस एमर्जेंसी डूटी के लिए सतमेव जयते फाउंडेशन के द्वारा 160 यूवक और यूफ्ती को परिस्क्षन दिया गया था आज परिस्क्षन पराप्त 160 यूवक यूफ्तियों ने सिवल सर्जन का घिराओ कर परिस्क्षन किया दरसल इन परिशिक्षन प्राप्त ये वक्यूटियों का आरूख है कि परिशिक्षन देने के बाद on duty नपे दिनों का परिशिक्षन और प्रमान परत्र देने के है लेकिन इसके लिए कई बार सिवल सर्जन से मुलकात के बाद भी ऑन जॉब परशिक्षन नहीं दिया जा रहा है इसे परशिक्षन देने की मांग को लेकर सिवल सर्जन आफिस में विरोध परदर्शिन किया गया सिवल सर्जन बिके जाका कहना है कि अब तक विभाग के द्वारा कोई देश नहीं आया है कई बार इसके लिए प्रत्रचार भी किया गया है लेकिन मुख्याले से अभी तक कोई आदेश नहीं आया इस वज़ा से इन लोग का परशिक्षन नहीं कराया जा रहा है प्रशिक्षन किया गया है। प्रशिक्षन किया है। लेकिन वहां से कोई आदेश इसमगर में अभी तक प्राप्ट नहीं हुआ है। बलकि पिछले सफे जब हम जटिकत संपर्ट किये इसके जो पदादिकारी हैं गुपता जी। तो उन्होंने कहा कि हमारी बाते हुई हैं और डारेक्टर इंचिप का कहना है कि पूले बिहार के लिए निकलेगा। प्राप्ट नहीं के लिए यह पट्रिया धीन है और आदेश आने पर आपको स्थे जूज के प्रस्तुत करता है। सिटी सेंटर दा कंप्लीट मल्टी ब्रांड मेंस्वेर शोरूम सुभास चौक दरभंगा। लिए एक सक्लूसिव शोरूम सुभास चौक और बैने कॉमी तांजीन न्यूजपेपर दरभंगा।